नमस्कार आपके साथ मैं हूँ चारुल मलिक अदा के दिवाली स्पेशल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आप पर भी लक्षमी हो जाएं महरबान धन तेरस पर खरीदिये कुछ ऐसी शुप सौगात तो कल है धन तेरस का त्योहार और इस बार सोने चांदी के सिक्के या नोट नहीं गल्कि घर लाएए धन तेरस के स्टाइलिश शगुन धन तेरस पर सोने चांदी के गहने खरीदें या फिर सोने चांदी के और दूसरे शगुन कैसे करें सोने चांदी की असली परक, सोना चांदी खरीदते वक्त किन बातों का रखे खयाल, आईए देखते हैं किसी भी गहने पर जो आप खरीब दे रहे हैं उस पर आपको यह पाचो इस्टेंप जरूर उपनेगी इसमें यह पाच इस्टेंप आपको मिलेंगी सबसे पहले तो दी आईएस का ट्रेंगल है यह उसकी शुद्धता है 916 इसका मतलब कि 22 करेड़ यहाँ पर होर मारी के सेंटर का निशान होगा यहाँ पर एयर कोड़ होगा और यहाँ पर जिस जुलट्से आप गारें उसका निशान होगा चिन होगा योगों को यह बताना जरूरी है कि जब भी आप सोना ख़ईदें तो यह पाचो स्क्राइब जरूर देखें इसके भी ना जूलनी मत ने भारते मारा बिलों में चांदी का भी सर्डीगेशन का इसकी इंचाली की ही है आप चान्दी के बर्तन या चान्दी की जेवरा जैसे जब भी खईदें, आप पाचों लोगों देखे ही खईदें, जैसे कि मैंने आपको गोल में बताया था, इस तरह के पाचों लोगों आप उसमें देख सकते हैं, चान्दी की बर्तनों की क्या होता है चान्दी में लोग 20-25-40% तक चान्दी होती है मैं यह इनुदरवत करूँगा थि हुल्माग निशान देखके आप ख़िदेगे अदरवाइस चान्दी पो आप कैसे टेस्ट करेंगा अप चान्दी ख़िदने जारे हैं तो आप कैसे डिर्मेंट करेंगे चान्दी है यह है सोना चान्दी हुआ स्टाइलिश तो फैंसी स्टील भी बढ़ा रहा है धन तेरस की शान दिखाएंगे आपको आगे सोने के गजराज चान्दी का शंक सोने के लिफाफे या अश्ट विनाय की अंत्र हर किसी को लगी लक्ष्मी पाने की धुल झाल